तो Amino Acids की जो पहली कैटेगरी है क्लासिफिकेशन में, किसके बेसिस पे क्लासिफाई किया गया Amino Acids को, पहले तो ये बताओ, जो मैंने बताया था आप लोगों को, साइड चेन की प्रॉपर्टी के बेसिस पे, ठीक है। तो अगर मैं यहाँ पे लिख रहा हूं कि हाइड्रोफोबिक, हाइड्रोफोबिक को और क्या कहा जाता है बच्चे? अरे Non polar, non polar ना, नॉन पोलर की जगह इनको ए पोलर भी सकते हैं।
Attractive.
और पता है इनकी जो साइड चेन है वो एरोमेटिक होती नहीं है, तो इनको कई बार एलिफेटिक का नाम भी दिया जाता है, एलिफेटिक। अगर मैंने, अगर ये लिखा है कि hydrophobic, non polar, a polar, aliphatic amino acids, तो पता है इनकी साइड चेन हाइड्रोफोबिक है, इनकी साइड चेन नॉन पोलर है, इनकी साइड चेन एलिफेटिक है, इनकी साइड चेन ए पोलर है। पूरे के पूरे मॉलिक्यूल की बात नहीं हो रही है। जो भी आपको क्लासिफिकेशन में जो भी आपको लिखा हुआ हेडिंग पे दिखाई देता है, इसका मतलब वो उसकी साइड चेन की प्रॉपर्टी है, पूरे के पूरे मॉलिक्यूल की प्रॉपर्टी नहीं है। हाँ, अगर, अगर हाइड्रोफोबिक ग्रुप्स हैं, अगर वो आपस में इंटरेक्ट कर रहे हैं, तो आप कहोगे कि वहां पे हाइड्रोफोबिक इंटरेक्शन हो रहा है, ठीक है, और वो हमेशा अट्रैक्टिव होता है, अट्रैक्टिव फोर्स होता है, वीक होता है लेकिन अट्रैक्टिव होता है। <clears throat> अगर आपसे मैं क्वेश्चन ये पूछ लूं, जितनी बातें मैंने अभी तक बताई उसके अकॉर्डिंग पूछ रहा हूं मैं, हम्म, कि जो हाइड्रोफोबिक Amino Acids हैं वो वाटर में सॉल्युबल होंगे या नहीं होंगे? What is answer? क्योंकि इसके पहले की जो कहानी है वो मैंने इसलिए बताई है बच्चे। इस कैटेगरी में जो पहला अमाइनो एसिड है उसका नाम है बच्चे ग्लाइसिन। क्या नाम है उसका? ग्लाइसिन। कॉमन पोर्शन क्या क्या होता है ग्लाइसिन या स्टैंडर्ड Amino Acids के बीच में, जो ब्लैक कलर में मैंने आपको common to all 20 standard amino acids क्या क्या बताया था, क्या क्या होता है बच्चे? <clears throat> और एक, अ, सेंट्रल कार्बन और उस पे लगा हुआ एक हाइड्रोजन, ये तो कॉमन होता है। हम्म? अब मैंने इसको इस कैटेगरी में रखा है कि ये एक ए पोलर या नॉन पोलर या हाइड्रोफोबिक अमाइनो एसिड है। और अभी अभी मैंने आपको क्वेश्चन किया, क्या ये वाटर में सॉल्युबल होगा या नहीं होगा? बच्चे मैंने अभी आपको क्या बताया था, जरा ध्यान दो, यहाँ पे क्या बताया था कि मुझे पोलर नॉन पोलर की पहचान किस वजह से होती है। हम्म, अरे कहीं पे आपको सी ओ ओ एच और अमाइनो ग्रुप दिखते हैं तो ये पोलर कैटेगरी में आते हैं कि नहीं आते हैं?
Hydrogen bond.
तो अभी जरा देख के बताना, ये वाटर में सॉल्युबल होगा ग्लाइसिन या नहीं होगा?
कार्बोक्सिलिक ग्रुप है और अमाइनो ग्रुप है, इसकी वजह से ये हाइड्रोजन बॉन्ड बनाएगा, ठीक है, किसके साथ में?
अमाइनो ग्रुप भी है।
वाटर के साथ में, इस वजह से ये सॉल्यूबल होगा। आज समझ में आई ना? प्रोटीन का ट्रांसलेशन या प्रोटीन सिंथेसिस कहाँ पे होता है बच्चे? राइबोसोम के अंदर। और साइटोप्लाज्म में सबसे ज्यादा कंटेंट किस चीज का होता है बच्चे? वाटर। पोलर एनवायरनमेंट में प्रोटीन का सिंथेसिस हो रहा है ना, और अगर मान लो अमाइनो एसिड्स अगर एक्वस एनवायरनमेंट में अगर सॉल्युबल नहीं होंगे तो प्रोटीन का सिंथेसिस कैसे होगा बेटा, आप ही बताओ। तो हर एक अमाइनो एसिड जो है वो, अ, वाटर के अंदर सॉल्युबल होता है। ये बात अलग है किसी की सॉल्युबिलिटी ज्यादा होगी किसी की कम होगी, मैं उसकी बात नहीं कर रहा हूं। <clears throat> सॉल्युबिलिटी में डिफरेंस हो सकता है, लेकिन ऐसा नहीं होगा कि हाइड्रोफोबिक अमाइनो एसिड बिल्कुल कंप्लीटली इनसॉल्युबल है। नो, सॉल्युबिलिटी में डिफरेंस हो सकता है, हम्म? किसी की ज्यादा सॉल्युबिलिटी हो सकती है, किसी की कम हो सकती है, उसमें वेरिएशन आपको मिल सकता है, लेकिन सॉल्युबल सारे होंगे due to the presence of, बताओ आप, alpha carboxylic group and alpha amino group. अब बेसिकली ना आप ना इस चीज को बहुत डीपली अंडरस्टैंड करने की कोशिश नहीं करते हो। जब बात होती है ये किस टाइप का अमाइनो एसिड है, ये एक फ्री अमाइनो एसिड है ना भाई, ये कैसा अमाइनो एसिड है, कैसा अमाइनो एसिड है ये? फ्री, ये किसी के किसी दूसरे मॉलिक्यूल के साथ में अटैच नहीं है, तो ये फ्री अमाइनो एसिड है। तो जब फ्री अमाइनो एसिड की बात हो रही होती है ना, तब आपको ना सारी चीजों को कंसीडर करना पड़ता है, alpha carboxylic group, alpha amino group as well as the side chain. जब बात होती है प्रोटीन्स की ना, <clears throat> ध्यान देना, जब बात होती है पेप्टाइड या प्रोटीन की, तब हम अल्फा अमाइनो या अल्फा कार्बोक्सिलिक ग्रुप को कंसीडर नहीं करते हैं, क्योंकि ये दोनों ग्रुप वहां पे किसमें कंज्यूम हो जाते हैं? पेप्टाइड बॉन्ड बनाने में। तब हम आंसर किसके बेसिस पे कर रहे होते हैं बच्चे केवल? तब हम आंसर किसके बेसिस पे कर रहे होते हैं? आंसर केवल only on the basis of side chain. तो ध्यान रखिएगा, जब बात होती है फ्री अमाइनो एसिड की तो हमें सब कुछ कंसीडर करना है, alpha carboxylic, alpha amino as well as the side chain. लेकिन जब आप बात करोगे पेप्टाइड या प्रोटीन की, तो वहां पे आंसर केवल साइड चेन के बेसिस पे करना है। क्लियर है? <clears throat> क्लियर है ये पॉइंट सभी बच्चों को? हम्म, ठीक है, बस यही डिफरेंस होता है। <clears throat> चलिए इसकी कुछ प्रॉपर्टीज मुझे बतानी है ग्लाइसिन की। ग्लाइसिन की साइड चेन में केवल एक हाइड्रोजन एटम है, और आपको पता होना चाहिए कि पीरियोडिक टेबल के अंदर सबसे छोटा एटम कौन सा है?
अरे दुनिया में सबसे छोटा एटम हाइड्रोजन है, हाइड्रोजन से छोटा कुछ नहीं हो सकता।
हाइड्रोजन।
अगर किसी अमाइनो एसिड के अंदर साइड चेन ही हाइड्रोजन की बनी हुई है तो उससे छोटा अमाइनो एसिड कुछ नहीं हो सकता। तो मैं यहाँ पे लिखवाऊंगा smallest and most flexible and most flexible amino acid. हम्म, और फ्लेक्सिबल अमाइनो एसिड की जब बात होती है, अगर किसी अमाइनो एसिड को फ्लेक्सिबल अगर कहा जाता है तो एक बात ध्यान रखना, फ्लेक्सिबल कुछ भी कर सकता है, कुछ भी बना सकता है। कुछ भी बनाने का मतलब ये होता है, आपने कितने बच्चे हैं आप लोगों ने प्रोटीन की सेकेंडरी स्ट्रक्चर्स पढ़ रखी हैं? Have you heard about the protein secondary structures बेटा? क्या क्या पढ़ा हुआ है आप लोगों ने प्रोटीन की सेकेंडरी स्ट्रक्चर में? Let me know. Helical structure होता है और स्फेरिकल। बच्चे जो आप स्फेरिकल बोल रहे हो वो प्रोटीन की सेकेंडरी स्ट्रक्चर नहीं है, वो तो ओवरऑल शेप को स्फेरिकल कहा जाता है, और स्फेरिकल शेप जो होती है उनको कहा जाता है ग्लोबुलर प्रोटीन्स, और जिन प्रोटीन्स की लीनियर स्ट्रक्चर होती है उन प्रोटीन्स को कहा जाता है बेटा फाइब्रस प्रोटीन्स। ठीक है, आपने दो पढ़े होंगे, अल्फा हेलिक्स पढ़ा होगा, बीटा प्लीटेड शीट्स पढ़ा होगा <clears throat> और टर्न्स पढ़े होंगे आपने। टर्न्स भी शायद आप लोगों ने ना पढ़े हो, लेकिन ऐसा नहीं है, सेकेंडरी स्ट्रक्चर बहुत टाइप की होती है। जब आप लोगों को प्रोटीन के स्ट्रक्चर वाला लेक्चर कराया जाएगा तो वहां पे आपको पता चलेगा कहाँ कहाँ से कितने डिटेल वाले क्वेश्चन आपको पूछे जाते हैं आजकल। हम्म, अभी हम उस पर नहीं जा रहे हैं, बट मैं आपको ये बोल रहा हूं कि सबसे फ्लेक्सिबल अमाइनो एसिड अगर ग्लाइसिन है तो ये पता है अल्फा हेलिक्स भी, अल्फा हेलिक्स में भी रह सकता है, बीटा शीट में भी रह सकता है, टर्न्स में भी रह सकता है, रैंडम कॉयल में भी रह सकता है। ये किसी भी टाइप की सेकेंडरी स्ट्रक्चर या कंफर्मेशन में एग्जिस्ट हो सकता है। कैन अटेन, तो मैं दूसरी लाइन यही लिखूंगा, can attain, can attain any secondary structural, secondary structural conformation. आप में से कितने बच्चों ने रामाचंद्रन प्लॉट का नाम सुना है? <clears throat> बताओ बेटा मुझे।
ये साई फाई का कोरिलेशनल प्लॉट होता है, इसको कहा जाता है साई फाई का जो है, फाई साई का कोरिलेशनल प्लॉट है। ये क्वाड्रेंट वन जो है इसके अंदर अल्फा हेलिक्स भी राइट हैंडेड वाली, दूसरे क्वाड्रेंट होती है बीटा शीट, बीटा शीट के अलावा होती है triple helix, beta sheet triple helix, triple helix. जो तीसरा क्वाड्रेंट है उस अंदर होती है left handed, left handed alpha helix, ठीक है, ऐसा कुछ है। फोर्थ क्वाड्रेंट में ग्लाइसिन मिलता है, और मैंने अभी अभी बताया ग्लाइसिन कुछ भी कर सकता है। अगर हम आ, अगर मैं आपको एग्जांपल दूं कोलेजन ट्रिपल हेलिक्स का, if I am going to give you the example of collagen triple helix, तो कोलेजन के अंदर कौन सी सीक्वेंस होती है? कोई बच्चा मुझे बताएगा कौन कौन से अमाइनो एसिड से मिलके बना हुआ होता है कोलेजन? एक्स नहीं, no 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 बच्चे, कोलेजन के अंदर रिपीटिंग सीक्वेंस होती है ग्लाइसिन, प्रोलीन, और उसके आगे होता है एक्स, और एक्स कुछ भी हो सकता है। एक्स हो सकता है आपका हाइड्रोक्सीप्रोलीन, जनरली हाइड्रोक्सीप्रोलीन होता है, उसकी जगह पे कई जगह पे हाइड्रोक्सीलाइसिन भी हो सकता है, हाइड्रोक्सीलाइसिन। तो सही ये है, हाँ, ग्लाइसिन, प्रोलीन और एक्स, ठीक है, ग्लाइसिन, प्रोलीन, हाइड्रोक्सीप्रोलीन होगा या फिर हाइड्रोक्सीलाइसिन होगा। जनरली हाइड्रोक्सीप्रोलीन होता है, लेकिन कहीं कहीं पे हाइड्रोक्सीलाइसिन भी हो सकता है, बट वो रेयर है। इसका मतलब क्या है, ग्लाइसिन क्या बना रहा है? कोलेजन के अंदर कौन से टाइप के अंदर स्ट्रक्चर होती है? Triple helix. Triple helix is not an alpha helix, please. तो देखो ग्लाइसिन ट्रिपल हेलिक्स भी बनाता है, बीटा शीट में भी रहता है, अल्फा हेलिक्स में भी रहता है, और फोर्थ क्वाड्रेंट में भी रहता है। इसलिए कई बार, पता नहीं हजारों बार इस टाइप का क्वेश्चन आपको पूछा जा चुका है कि ग्लाइसिन का जो है सबसे ज्यादा अलाउड कन्फर्मेशनल स्पेस है रामाचंद्रन प्लॉट के अंदर। हाँ, तो वही स्टेटमेंट आपको लिखना है, ग्लाइसिन हैज लार्ज, हाईएस्ट नहीं, largest allowed area in Ramachandran in Ramachandran plot. Ramachandran plot के अंदर अगर किसी अमाइनो एसिड का सबसे ज्यादा अलाउड एरिया है तो उस अमाइनो एसिड का नाम क्या है बच्चे? ग्लाइसिन। हम्म, दूसरा अगर स्टेटमेंट मुझे बहुत इंपॉर्टेंट वाला बताना हो तो वो ये है, glycine, glycine high amount of glycine, sorry high amount, अगर ज्यादा में ग्लाइसिन होगा, हाई अमाउंट ऑफ ग्लाइसिन, अगर ज्यादा अमाउंट में ग्लाइसिन होगा, high amount of glycine decrease the stability of alpha helix. अगर कोई पेप्टाइड है, पेप्टाइड के अंदर बहुत ज्यादा अमाउंट में आपको ग्लाइसिन दिखाई दे रहा है तो समझ जाओ वो हेलिक्स स्टेबल नहीं रहेगी, वो कन्वर्ट हो जाएगी किसमें, it will get converted into random coil. जैसे मैंने आपको एक एग्जांपल दिया यहाँ पे, सपोज मैंने लिख दिया कि कोई पेप्टाइड है, उस पेप्टाइड का नाम क्या है बच्चे, उस पेप्टाइड का नाम क्या है, पोलीग्लाइसिन। और आपसे अगर पूछ लिया जाए कि पोलीग्लाइसिन बताइए कौन से पोलीग्लाइसिन वाला जो पेप्टाइड है वो कौन से कंफर्मेशन में रहेगा, तो आंसर क्या होगा, पोलीग्लाइसिन का कंफर्मेशन होगा बच्चे रैंडम, रैंडम कॉल या रैंडम कंफर्मेशन। ग्लाइसिन है तो ग्लाइसिन कभी भी अकेला जो है ऐसा नहीं है, ये अगर इसके साथ में दूसरे अमाइनो एसिड्स होंगे तो ये अल्फा हेलिक्स में भी रह सकता है, बीटा शीट में भी रह सकता है, टर्न्स में भी रह सकता है। लेकिन अगर कंप्लीटली ग्लाइसिन का कोई पेप्टाइड बना हुआ है तो वो कभी भी पता है सेकेंडरी स्ट्रक्चर नहीं बनाएगा, वो किस में कन्वर्ट हो जाएगा, वो रैंडम कॉइल में कन्वर्ट हो जाएगा, वो रैंडम स्ट्रक्चर दिखाएगा। रैंडम स्ट्रक्चर उसको कहते हैं जो टाइम के साथ में लगातार जिसकी स्ट्रक्चर चेंज होती रहती है, that is called random coil.